तो hey guys and welcome back to Mohak Unscripted. और भैया कल रात में हमने इतनी फुटबॉल देख ली है ना कि अब फुटबॉल हमारे अंदर से चीख चीख के पुकार रही कि बस भाई अब मुझे माफ़ करो, इससे ज़्यादा मैं और ज़्यादा एब्जॉर्ब कर नहीं सकता इस गेम को। लेकिन कल हमने पहले अपनी इंडियन टीम को खेलते देखा चाइना के अगेंस्ट। अब देखो यार, रिजल्ट तो वो नहीं था जो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे, और रिजल्ट हमें एक्सपेक्ट करना भी नहीं चाहिए था, क्योंकि जो कॉन्सिक्वेंसेज इंडिया ने फेस किए, पहली बात तो वो रात में डेढ़ बजे पहुंचे हैं चाइना, और उसके बाद जेट लैग एंड वो सारी चीज़ें, और उसके बाद फिर बिना किसी ट्रेनिंग सेशन के उनको सीधे फील्ड के ऊपर उतार दिया गया। और यहाँ पर चाइना जो कि होस्ट नेशन है वो यहाँ पर कंफर्टेबल पोजीशन में पहले से थे। हमारे प्लेयर्स जो थे वो मेंटली ड्रेन्ड आउट थे, फिजिकली ड्रेन्ड आउट थे, और वो उनकी परफॉर्मेंस में रिफ्लेक्ट हो रहा था। बट जब फर्स्ट हाफ में ना वो गोल जो स्कोर किया, उसके बाद थोड़ी सी उम्मीद जगी थी कि यार यहाँ से शायद हम एक विक्ट्री निकाल ले जाएं। बट सेकेंड हाफ में वो जो पहला गोल हमने कंसीड किया, उसने पूरे ही I think fan base की एंड टीम की भी जो थी उम्मीदें वो तोड़ के रख दी। एंड फिर उसके बाद तो यार फिर जो भी हुआ वो एक्सपेक्टेड ही था, क्योंकि हमारे प्लेयर्स रेडी नहीं थे इस चैलेंज के लिए विदाउट एनी प्रिपरेशन, क्योंकि हमें ट्रेनिंग सेशंस मिले ही नहीं। एक भी ट्रेनिंग सेशन अटेंड किए बिना हमें फील्ड पर उतरना पड़ा। बाद में आप देखते हैं कि प्लेयर्स कितनी जल्दी एग्जॉस्ट हो रहे थे। बट अभी हमारे दो गेम और बाकी हैं, और यहाँ पर मैं तो ये एक्सपेक्टेशंस लगाए बैठा हूँ कि यहाँ पर India, Igor Stimac and Sunil Chhetri मिलकर इस पूरी सिचुएशन को टर्न अराउंड ज़रूर करेंगे और हम अगले राउंड में क्वालिफाई होकर एशियन गेम्स के लिए ज़रूर क्वालिफाई करके जाएंगे। बट हाँ, एशियन गेम्स के अलावा यहाँ पर अगर हम बात करें भाई, कल चैंपियंस लीग के मुकाबले का आगाज़ हो चुका है। और देखो यार, चैंपियंस लीग आप कितनी भी लीग को इंपॉर्टेंस दो, लेकिन सबसे ज़्यादा प्रेस्टिजियस टूर्नामेंट पूरे यूरोप में अगर कोई है तो वो चैंपियंस लीग है। क्योंकि यहाँ पर आपने देखा है कि कोई भी टीम लगातार लीग कितने भी साल जीते, लेकिन उनका अल्टीमेट गेम जीतने का जो रहता है वो चैंपियंस लीग ही होता है। और यही एक चीज़ जो थी वो लास्ट ईयर सिटी ने पूरी की, एंड उसके बाद उन्होंने अपना नाम जो है वो उन क्लब्स की लिस्ट में शामिल कर लिया जो अब चैंपियंस लीग के विजेता बन चुके हैं। कल पहला गेम सीजन का था आपकी AC Milan versus Newcastle के बीच में, and result I was expecting यार कि क्योंकि मेरे देखो मेरे साथ क्या है कि मुझे मिलान से थोड़ी सी हमदर्दी, क्योंकि जिस साल मैंने फुटबॉल देखना शुरू किया था उस साल भाई पीक पे थी मिलान अपने, एंड वहाँ से लेके अब तक कहानी बिल्कुल बदल चुकी है मिलान की भी और मैनचेस्टर यूनाइटेड की भी। लेकिन मिलान ने कल जो परफॉर्मेंस दिखाई है उसके बाद एक्सपेक्टेशन ये थी कि मिलान आराम से एक ईजी विन निकाल लेगी, वन नील या two nil kind of a victory हो जाएगी उनके लिए। लेकिन Newcastle ने भाई अपना जी जान सब कुछ लगाकर डिफेंसिव एक यूनिट की तरह भाई बिहेव किया एंड स्कोर को नील नील रखा है। और आखिरी में देखो यार एक अपॉर्चुनिटी उनके लिए भी बनी थी Newcastle के लिए, क्योंकि माइक मेनियन इंजर्ड होकर बाहर चले गए थे तो यहाँ पर Newcastle के लिए रिजल्ट एक्चुअली एक पॉइंट नहीं बल्कि एक विक्ट्री की तरह वो लोग देख रहे होंगे, क्योंकि यहाँ पर अवे टर्फ पर जा रहे हो आप, 20 साल के बाद चैंपियंस लीग खेल रहे हो और उसके बाद आप सैन सीरो पर अगर रिजल्ट निकाल के लेकर आ रहे हो अपने फेवर में एक ड्रॉ, तो डेफिनेटली एक बहुत बड़ा बूस्ट है। क्योंकि यहाँ पर अगर आप मिलान की बात करो, मिलान अभी एक हेफ्टी डिफीट झेल कर आ रही थी अपनी, अगर आप उनकी डार्बी जो है उसके बाद, एंड यहाँ पर सबको उम्मीद है कि मिलान यहाँ पर चैंपियंस लीग की शुरुआत जो है Newcastle को हरा कर करेगी, बट ऐसा हो ना सका। चांसेस बहुत बने, 25 शॉट लिए मिलान ने, तो एक ऑफेंसिव गेम ज़रूर दिखाया मिलान ने, लेकिन वो जो कन्वर्जन रेट है वो बहुत पुअर था उनका। चांसेस बहुत बने बट कन्वर्ट उन्होंने कुछ नहीं किया। राफेल लियाओ ने एक इतना बेहतरीन गोल जो वो स्कोर कर सकते थे वो फंबल कर दिया। बट वहीं दूसरी तरफ अगर हम बात करें PSG की, तो PSG vs Dortmund में PSG ने बड़ी ईजी विक्ट्री निकाल ली। Dortmund ने कुछ क्रिएट नहीं किया, Dortmund ने कुछ टेस्ट वेस्ट नहीं किया, तो वहाँ कुछ ज़्यादा हमें देखने को नहीं मिला। लेकिन इस PSG की विक्ट्री ने अब बाकी तीन टीमों के बीच में जो मुश्किल है वो बढ़ा दी हैं, क्योंकि यहाँ पर ये तीन टीमें एक पोजीशन के लिए फाइट करेंगी डेफिनेटली, क्योंकि PSG के पास क्वालिटी है, एम्बापे है, and once again Mbappe proved everyone कि भाई क्यों उसको फ्यूचर बैलन डी'ओर के तौर पे देखा जा रहा है। एंड लुइस एनरिक की इस PSG ने डेफिनेटली भाई यहाँ पर जो इस तरीके से आगाज़ किया है, उसके बाद वो जितना प्रेशर में थे थोड़ा प्रेशर उन्होंने ज़रूर कम किया होगा। But I think talking point कल के पूरे मैच डे का अगर कोई रहेगा तो वो भाई Lazio के कीपर ने गोल स्कोर कर दिया नाइन्टी फिफ्थ मिनट में अगेंस्ट Atletico Madrid. एंड मैंने जब प्रेडिक्शन दी थी मैंने कहा था यार एटलेटिको जीत जाएगी, और एटलेटिको जीत भी रही थी। बट ऐसे मोमेंट्स ना यार मतलब बड़े ही स्पेशल होते हैं कि आप इंजरी टाइम में गोल स्कोर कर रहे हो चैंपियंस लीग के ओपनिंग मैच डे पे, और आपका गोल स्कोरर जो है वो है आपका कीपर। I think इससे बेहतरीन चीज़ Lazio के लिए नहीं हो सकती थी, क्योंकि उनको किसी और प्लेयर से कोई गोल की उम्मीद लग नहीं रही थी। एंड ऐसे ही एलिसन ने, आपको याद होगा आज से दो साल पहले लिवरपूल की डूबती नैया बचाई थी और उनको चैंपियंस लीग क्वालिफाई करवाया था उस गोल को स्कोर करके। एंड ऐसा ही कुछ यहाँ पर यहाँ आपके Lazio के कीपर ने भी कर दिया है। बाकी Barcelona is no more Barcelona, they are five Solona. और यहाँ पर अगर आप बात करो Man City की, they don't like easy wins, उनको पहले कंसीड करना ही होता है और उसके बाद वो गोल स्कोर करते हैं। बट शुरू हम अगर पहले डिस्कशन करेंगे तो I would want to talk about this Barcelona वाला गेम। अब देखो Barcelona जब तक आपके कैंसेलो को साइन नहीं किया था, जब तक आपके Joao Felix को साइन नहीं किया था, तब तक बहुत ही ना क्लमजी सी परफॉर्मेंसेस देती हुई आ रही थी। एंड यहाँ पर अटैकिंग फ्रंट पर इतने चांसेस नहीं बन रहे थे। I know कि Antwerp एक टॉप लेवल टीम नहीं है, लेकिन पिछले ही हफ्ते बल्कि तीन दिन पहले ही उन्होंने रियाल बेटिस को हराया और दो लगातार मैचेस में जिस तरह की परफॉर्मेंस ड्रॉप की है आपकी एफसी Barcelona ने, that is some serious you know crazy football that they played. And Xavi जो अभी तक आपके रिग्रेसिव फुटबॉल के लिए क्रिटिसिज्म फेस कर रहे थे, वहीं भाई कैंसेलो के आने के बाद, Joao Felix के आने के बाद ऐसा लग रहा है कि गोल जो है अब फ्लो कर रहे हैं, बन नहीं रहे, फ्लो कर रहे हैं। लेवेंडोस्की जो अब तक थोड़े से स्ट्रगलिंग फेज में थे, लेवेंडोस्की ने भी दो लगातार मैचेस में गोल स्कोर कर दिया। Joao Felix scoring a brace, Joao Cancelo I mean narrating the game like he is He was made to play for FC Barcelona. और देखो जब फेलिक्स की साइनिंग हुई थी मैंने खुद सवाल खड़े किए थे कि मुझे फेलिक्स की साइनिंग का सेंस समझ में नहीं आ रहा कि उसको कैसे यूज़ करेंगे, कहाँ खेलेगा वो। एक ऐसा प्लेयर जो कि मैसिवली फेल किया चेल्सी में एंड एटलेटिको में उसकी जगह नहीं बन रही है, वो कैसे इंप्रूव करेगा, राइट। बट आई थिंक जब आपको प्लेयर्स गलत प्रूव करते हैं ना और अच्छे प्लेयर्स गलत प्रूव करते हैं तो एक्सेप्ट करने में कि भाई हाँ हमने एल ले लिया है, कोई खराबी नहीं है, और मैंने वाकई में फेलिक्स के केस में एल लिया है। अब हाँ सिर्फ दो गेम हुए हैं, कंपटीशन अभी लास्ट मैच में इतना अच्छा नहीं था, बट कॉन्फिडेंस जिस प्लेयर का कम होता है ना वो कभी भी छोटी मोटी टीम्स के अगेंस्ट भी गोल स्कोर नहीं कर पाता। एंड फेलिक्स लिंकअप प्ले कर रहा है, इन्वॉल्व कर रहा है अपने आप को, एंड it feels like कि अब उसको रियलाइज हुआ है this is where I belong. तो कहीं ना कहीं अब अगर फेलिक्स का ये परफॉर्मेंसेस जारी रहता है तो सवाल सबसे बड़ा ये खड़ा होगा कि भाई एफसी Barcelona क्या Joao Felix की डील को परमानेंट करेगी नेक्स्ट ईयर में जाते में या नहीं। और क्योंकि आप अब दो लगातार मैचेस जब इतनी हैवी स्कोर लाइन से जीत जाते हो तो थोड़ा फैन बेस के मन में भी उम्मीदें जग जाती हैं यार कि अब यहाँ से हम क्या चैंपियंस लीग को एक टारगेट के तौर पर देख सकते हैं, क्या शावी वाकई में चैंपियंस लीग हमें जितवा सकता है। अब देखो लास्ट ईयर इसी शावी ने आपको लीग जितवाई थी और एक मैनेजर अगर लीग जितवा सकता है तो वो चैंपियंस लीग जितवाने का भी मादा रखता है। बट फ़र्क सिर्फ इतना है कि लास्ट ईयर वाला स्क्वाड जो था वो काफ़ी अनफिट था, ये वाला स्क्वाड जो था, ये आपका जो स्क्वाड अब बना है, I think this is made to win Champions League. और यहाँ पर अगर आप बात करो जूल्स कुंडे आपके, अगर आप बात करो यहाँ पर आपके बाल्डे हो गए, देन क्रिस्टेंसन हो गए, no Araujo was there, but I think defence ने जो काम करना था वो बखूबी तौर पे किया। And Xavi ball is crazy and Xavi ball is actually working now. And बहुत सारे शावी के जो क्रिटिक्स थे और शावी को जो एक्सेप्ट नहीं कर रहे थे in Barcelona colours as a manager, अब आई थिंक उनको भी सोचने में मजबूर होना पड़ेगा कि अगर ये बंदा इस तरीके से परफॉर्मेंसेस ड्रॉप करवाएगा तो इसको बैक करने में कोई दिक्कत नहीं है। उसके अलावा अगर हम बात करें भाई यहाँ पर आखिरी मैच जो था आपका वो था आपका Man City versus Red Star Belgrade, और उन्होंने फिर फोर्टी फिफ्थ मिनट में लीड ले ली। और लाइव स्ट्रीम जो हम कर रहे थे तो सभी लोग बोले कि यार सिटी कंसीड कर गई, सिटी कंसीड कर गई है। लेकिन देखो यार कुछ टीम्स का ना कैरेक्टर ऐसा ही होता है कि जब वो कंसीड कर जाते हैं उनको पता है भाई कि चलो ठीक है अब हमने उनको वो करने दिया जो वो करने आए थे, अब हम वो करेंगे जो हम करना चाहते हैं। एंड सेकेंड हाफ शुरू होते ही लास्ट मैच में भी वेस्ट हैम के अगेंस्ट डोकू ने शुरू होते ही गोल स्कोर कर दिया था, और यहाँ पर भी सिमिलर काइंड ऑफ एक परफॉर्मेंस हमें देखने को मिली है। Doku was sensational, Alvarez was sensational. Yes आप बोलोगे कि अर्लिंग हालैंड का वो इंपैक्ट नहीं दिखा, बट भाई सिर्फ गोल स्कोर करना ही अर्लिंग हालैंड का काम नहीं है। यहाँ पर विदाउट द गोल वो कैसे टीम को हेल्प कर सकते हैं वो कल हमें देखने को मिला है। एंड माय गॉड, उस चैंपियंस लीग वाले गोल ने बायर्न के अगेंस्ट जो रॉड्री ने स्कोर किया था उसके बाद I think एक अलग ही लेवल का कॉन्फिडेंस दे दिया है। एंड यहाँ पर आपने देखा कि मथाइस नूनियस जिनको इन्वॉल्व किया गया कल के मैच में, भाई I think he had one of the best game. फिर आपके अकेडमी ग्रेजुएट्स भी आए, उन्होंने भी अपना अच्छा गेम दिखाया। बट रॉड्री वाला जो गोल है ना वो that is poetry in motion. बड़े आराम से आ, सहजता के साथ भाई आप बिटवीन द लाइंस ड्रॉप कर रहे हो और एक शोल्डर ड्रॉप पे आपने अपनी चेस्ट ओपन करके वो जो गोल मारा है भाई, आय हाय हाय। एंड देखो जहां तारीफ करनी है वहां तारीफ करनी पड़ेगी। Man City की फुटबॉल अभी इस वक्त पर सबसे फ्लूइड फुटबॉल है और उनके आसपास भी कोई और टीम नहीं भटक सकती। अगर आप क्वालिटी की बात करो, अगर आप मैनेजर की क्वालिटी की बात करो, अगर आप ब्रांड ऑफ फुटबॉल की बात करो, हाँ ठीक है कुछ गेम्स ऐसे आएंगे जहां पर Man City पॉइंट्स ड्रॉप करेगी, बट सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये समझने वाली है कि Man City अपने फुटबॉल से, अपनी क्वालिटी से कभी समझौता नहीं करती है। They don't like to win games by playing dirty या फिर by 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 not living up to their standard. और ये सबसे बड़ी बात है कि इसी ब्रांड ऑफ फुटबॉल को प्रमोट करते करते लास्ट ईयर Man City ने ट्रेबल जीता था। अब देखो पॉजिटिव्स अगर आप बात करोगे Barcelona वाले गेम की तो बहुत सारे हैं। Barcelona का एक तो ग्रुप भी बहुत ईजी है और City का भी ग्रुप भी ईजी है, तो यहाँ पर एक अच्छी विक्ट्री पहले मैच में एक स्टेटमेंट विक्ट्री हासिल की है दोनों ही क्लब्स ने, तो वो उनके लिए अब आने वाले गेम्स में ऑप्शंस ओपन कर देता है कि अब अगर ट्राई करना भी चाहे तो अपनी बेंच ट्राई कर सकते हैं। बट हाँ यहाँ पर मुश्किलें बढ़ जाएंगी अभी PSG के मैच के बाद Dortmund की, एंड डेफिनेटली यहाँ पर AC मिलान अब अगला मैच जो खेलेंगे वो उसमें पॉइंट्स ड्रॉप करना अफोर्ड नहीं कर सकते, बिकॉज जितना ग्रुप ऑफ डेथ में ये पिछड़ेगी टीम उतना ज़्यादा उनके लिए क्वालिफाई कर पाना मुश्किल हो पाएगा। अब यहाँ पर मिलान को कैसे ना भी कैसे करके Newcastle को हराना पड़ेगा और Newcastle बहुत ही कॉन्फिडेंस लेकर आई है यहाँ पर मिलान के होम टर्फ से, क्योंकि मिलान जैसी टीम को जो लास्ट ईयर सेमीफाइनल खेली है और इस साल अगर आप वो एक विंटर वाला मैच हटा दो तो अच्छा फुटबॉल खेले हैं, तो उसको रोकना उनके होम पर काफ़ी बड़ी बात है, वो भी एक इनएक्सपीरियंस यूरोपियन मैनेजर के साथ जिसको पहले चैंपियंस लीग का छोड़ो किसी भी लेवल ऑफ कंपटीशन का यूरोप में मतलब बड़े क्लब्स के अराउंड खेलने का एक्सपीरियंस नहीं था। तो I think this is a very positive result for Newcastle. They will consider this as a win. I know कि एक पॉइंट है, बट मेंटल तौर पर अगर आप देखो, साइकोलॉजिकल तौर पर देखो तो बहुत बड़ी विक्ट्री है ये Newcastle के लिए। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट गेम हमारा जो था वो था India vs China, जो कि निराशापूर्वक रहा हमारे लिए, बट ऐसा नहीं है कि आने वाले जो दो गेम्स हैं उसमें हम कुछ कर नहीं सकते। मुझे यकीन है भाई इस मैच के ऊपर और हमारे बाकी प्लेयर्स के ऊपर, not just Sunil Chhetri sir but बाकी सारे प्लेयर्स के ऊपर, एंड I hope कि हम आगे जाएं। बट आप लोग बताइए भाई, आपको सबसे ज़्यादा एक्साइट किस गेम ने किया और सबसे ज़्यादा बोर आपको किस गेम ने किया, एंड आपको क्या लगता है कि हमारी इंडियन नेशनल टीम जो है फुटबॉल में वो एशियन कप के, एशियन गेम्स के अगले राउंड में क्वालिफाई कर पाएगी या नहीं। और इसी के साथ भाई हमारे पच्चीस हज़ार सब्सक्राइबर्स पूरे होने वाले हैं, महज नब्बे सब्सक्राइबर्स हम दूर खड़े हुए हैं। तो अगर आप चैनल पे नए हैं और अगर आपको कंटेंट पसंद आ रहा है और अगर आपको यहाँ फुटबॉलिंग कॉन्वर्जेशन में मज़ा आता है तो make sure that you are subscribing to Mohak Unscripted. और इसी के साथ मैं लेता हूँ अलविदा, मिलते हैं अगली वीडियो में, तो गुड बाय, टेक केयर, सायोनारा।